चार मिनट में पूरा Passive Voice सीखें। Passive Voice आरंभ करने से पहले आप do, be और हैव के सभी रूपों को याद कर लें। इसके साथ ही आप टेंस पार्ट 15, टेंस पार्ट 16 और टेंस पार्ट 17 एक बार अवश्य ही पढ़ लें। किसी भी वाक्य को Active se Passive में बदलने के लिए मैं आपको घरेलू भाषा में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। आप सभी जानते हैं कि जब किसी घर में डाकू या बदमाश घुसता है, अर्थात जब किसी घर में डाकू या बदमाश प्रवेश करता है तो घर में हलचल मच जाती है, अर्थात भगदड़ मच जाती है, अर्थात अफरा तफरी मच जाती है। घर के सदस्यगण अपनी जान बचाने की आशा में इधर से उधर भागने लगते हैं, भले ही उनकी जान बचे या न बचे। डाकू घर के नौकर चाकर को कुछ नहीं कहता है, वह केवल घर के मालिक को पकड़ता है और संदूक की चाबी लेकर धन लूटता है और भाग जाता है। आपने पुरानी हिंदी फिल्मों में देखा होगा कि कोई बदमाश किसी घर में घुसकर उस जगह के मालिक का नकाब पहनकर उसका रूप धारण कर लेता है और या तो मालिक को कैद कर एक कमरे में बंद कर देता है या उसे मार देता है और फिर कुछ दिनों तक वहां रहकर अपना उद्देश्य पूरा कर वहां से हट जाता है। मैंने प्राइमरी हेल्पिंग वर्ब के अंतर्गत बी को प्रभावशाली और बदमाश माना है। प्रभावशाली व्यक्तियों या बदमाशों को कभी-कभी रूप बदलने की आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि असली रूप में उसको किसी खास जगह पर खतरा रहता है। बी को भी रूप बदलने की आवश्यकता पड़ती है। इसी कारण बी का अन्य सभी वर्बों की अपेक्षा अर्थात अन्य सभी वर्बों की तुलना में अधिक रूप है। किसी भी वाक्य को Active se Passive में बदलने के लिए सबसे बड़ी भूमिका बी की है। जब बी किसी वाक्य में प्रवेश करता है तो वाक्य के शब्दों में भगदड़ मच जाती है। ऑब्जेक्ट चला आता है सब्जेक्ट के स्थान पर और सब्जेक्ट चला जाता है ऑब्जेक्ट के स्थान पर। बी वाक्य के किसी भी नौकर चाकर अर्थात हेल्पिंग वर्ब को कुछ नहीं कहता है, अर्थात हेल्पिंग वर्ब ज्यों का त्यों रहता है। बी घर के मालिक अर्थात फाइनाइट मेन वर्ब की गर्दन पकड़ता है और उसके रूप का नकाब पहन लेता है, अर्थात बी घर के मालिक अर्थात फाइनाइट मेन वर्ब का रूप धारण कर लेता है, अर्थात फाइनाइट मेन वर्ब जिस रूप में रहता है उसी रूप में बी आ जाता है और बी।
मालिक अर्थात फाइनाइट मेन वर्ब को तीसरी दुनिया में पहुंचा देता है, अर्थात फाइनाइट मेन वर्ब को तीसरे रूप में बदल देता है। यहाँ आपने देखा कि किसी भी वाक्य को Active se Passive में बदलने में सबसे बड़ा कमाल बी का है। जब तक किसी भी वाक्य में बी प्रवेश नहीं करेगा तब तक कोई भी वाक्य Active se Passive में नहीं बदलेगा। वाक्य में फाइनाइट मेन वर्ब जिस रूप में रहता है उस रूप में बी का रूप लिखते हैं और फाइनाइट मेन वर्ब को तीसरे रूप में बदल देते हैं। प्रथम हेल्पिंग वर्ब को छोड़कर सभी हेल्पिंग वर्ब ज्यों का त्यों रहता है। प्रथम हेल्पिंग वर्ब का भी सब्जेक्ट के अनुसार केवल रूप बदलता है। यहाँ यह भी ध्यान रखें कि यदि घर का मालिक बी हो, अर्थात वाक्य में बी फाइनाइट मेन वर्ब हो, तो बी इसमें प्रवेश नहीं करता है। और जैसा कि स्वाभाविक है कि यदि वाक्य में बी प्रवेश नहीं करेगा तो इसका Passive Voice भी नहीं बनेगा। अर्थात यदि किसी वाक्य में बी फाइनाइट मेन वर्ब के रूप में हो तो उस वाक्य का Passive Voice नहीं बनेगा।